हलो दोस्तों मैं दिनेश चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूँ यू एकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर इस प्लेटफॉर्म पर हम परिक्षा के लिए जो नया सिलेबस निर्धारित किया गया है उसे क्रम बद्ध रूप से पढ़ रहे हैं और एक एक टॉपिक को हमने क्रम बद्ध तरीके से पढ़ने के बाद अब उसके में MSQs की एक सीरीज शुरू की है 10 वी उनिट जो की एक बहुत महत्वपूर्य उनिट है इसके जो भी कोशन आज सकते एकजाम में उन सब expected questions का एक series हमने बनाया है इसमें हम सभी points को mix करके questions को आपके सामने रखते हैं जब हो सकता था कि एक एक unit के इसाब से भी रख लिए जाएं लेकिन अगर हम गोंड जन जाती की सारे question आपके सामने रखेंगे जो questions रंखला है उसका दूसरा चप्टर चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आप सबको syllabus अच्छे से याद करना है हर एक syllabus के एक एक point से question आ सकते हैं syllabus का कोई भी हिस्सा ना छूटे जहां से question आ सकते हैं और हम ना करें हमें हर एक point की question answer को या mcqs को cover कर लेना है तो पहला question आपकी screen पर है उमीद है कि आप सब लोग एक pen और पेपर लेकर बेठे होंगे और जैसे ही आपको screen पर question दिखता है आप अपने मोग test के रूप में या test के रूप में अपने आपकी शमता का आकलन करेंगे इससे आप अपना भी करें और अपने आप में सुधार करने का प्रयास करें क्योंकि अगर आप अपने आप में धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा सुधार भी करते गए तो इस exam के पहले जो की चोटी चोटी कमिया रहे गई उन्हें फिर पूरा कर लेते हैं चलिए शुरू करते हैं निम्नलिकित में से द बेगा उस तक के लेखक कौन है देखिए आप सब लोग जानते हैं कि मद्यपरदेश में बेगा जंजाती प्रमुक रूप से पाई जाती है और इस बेगा यह नाम बहुत महत्योपूर्ण है इनके द्वारा बेगा जंजाती से रिलेटेट सामाजिक आर्थिक सभी शित्रों से सम्मंदित जो बाते थी उनको इस बुक में शामिल किया गया इनकी परमपरा इनकी प्रत्योहार उत्सो सब चीजों का वर्णन आपको बेगा लिए ल पता है कि जंजातियां अपने घर विशेश प्रकार के बना कर रहती हैं जैसे सहरिया जंजाती आपको पता है कि सहराना नाम के इस्थान पर या जहां वो रहती है उसे सहराना कहते हैं सहराना में अलग-अलग प्रकार के घर होते हैं तो घर का नाम नाम पूछा गया है कही पर इसको घर का नाम पूछा जाता है आपको पता है कि भारिया जंजाती के जो घर है उन्हें धाना कहा जाता है निवासिस्थान को धाना कहा जाता है फालिया किसे कहा जाता है कू किसे कहा जाता है देखिए जो भील जंजाती है उनके घरों को कू कहा जाता है उनकी गली महल मद्धिपरदेश में कितनी जरबिये सपुश्पत किया गया है आप सब जानते हैं कि भारत सरकार ने ऐसी जणजातियां जिनका मुल्भूद विकास भी अभी नहीं हुआ जो जणजातियों में भी अती पिछड़े हैं उनको पिछड़ी जणजाति का दर्जा दिया है और इस पिछड़ी जनजाती के दरजे की जो व्यवस्था है वो आप सब को पता है कि 1973 से डेबर आयोक की सिफारिश के बाद पर आधार पर 1976 में शुरू हुई थी हमारे मध्यप्रदेश में जो जनजातियां हैं उनकी कुल संख्या 46 है और उसमें से तीन जनजातियों को 2003 में हटा दिया गया था इस कारण से जनजातियों की संख्या 43 बचती है और इन में से भी तीन जनजाति को अती विशिष्ट पिछड़ी जनजाति के रूप में मान्याता दी गई है और वो तीन जनजाति कौन सी है आप सबको पता है बेगा भारिया और सहरिया ये तीन जनजाति हैं जिने हमारे मध्यप्रदेश में पिछड़ी जनजाति के रूप में नामित किया गया है इसका आंसर तीन होगा भी इसका सही आंसर है आगे बढ़ते ह नेक्स कोशन आपके स्क्रीन पर है निम्नलिकित में से कौन सी जंजाती स्वयम को रावन का वंशज मानती है आपने अगर हमारे विडियो श्रंखला को बहुत अच्छे से फॉलो किया है तो उसमें हमने एक इस्थान पर एक जंजाती को पढ़ाते हुए आपको बताया कि रा अच्छी सुन्दर जगह पर कोई मानों क्यों नहीं रहता है उसने भगवान महादेव को प्रसन किया और भगवान महादेव से वर मांगा कि इस इस्थान पर किसी प्रमुग जंजाती को बसाया जाए और उसकी बाद हमने एक स्टोरी के रूप में से सुना उसकी ही क्रपा से एक विशेश प्रकायर की व्यक्ति मूला और मुलाई मूला और मुलाई को जो की भगवान द्वारा बनाये गए थे इन्हीं के वंशज के रूप में कोरकु जंजाती का जन्म हुआ और कोरकु जंजाती इसी कारण से रावन की पूजा करती हैं आपको याद रखना है र दयाए कर रावन की पूजा करती है अगर आपने वीडियो को अच्छे से देखा होगा नहीं भी देखा है आप अभी कोरकु जंजाती वाला वीडियो देखिए वहां आना नेकिस ट्रुरी को रूप में से आपकी दिमाग में WHAT क्या हुआ है ऐसी से आगे बढ़ते हैं परिया जनजाती की जो विशेष्टाएं थी उसमें उप जातियां भी हमने पड़ी हैं आपने पड़ा हुआ है कि भूई यार जो है वो इसकी एक उप जाती है आपने पड़ा हुआ है कि भूमियां भी इसकी एक उप जाती है ये दोनों की दोनों ही इसकी उप जाती है और दोनों के दोनों ही option में दे रखी हैं इसलिए A और B दोनों ही सही हो जाएगा अर्थाद हमारा answer C होगा A और B दोनों इसका answer है ऐसे प्रशनों पर ध्यान रखना है कभी कभी examiner हमको जान बुच कर confuse करने के लिए जहां भूमिया लिखना है वहां भूतिया या कुछ ऐसा एक अक्षर में थोड़ा सा चेंज करके उसे नया शब्द बना देता है जैसे भूईयार को भूईहार को भूईहार की बजाए भूईया लिख दिया जाए या इसके इस्थान पर कोई और नया शब्द जो उससे मिलता जुलता हो ऐसा रख करके हमें आपको वर्ड को अच्छे से समझना है कि जंजाती के शब्दावलिया इतनी परफेक्ट है नहीं क्योंकि जंजाती अपनी आम भाशा में बातों को बोलती है और जब इन्हें हिंदी भाशा में लिखा जाता है तो थोड़ा सा डिफरेंस जरूर आ जाता है लेकिन फिर भी आप कोशिश करें कि वर्ड टू वर्ड उन बातों को याद रखें कि ऐसे प्रश्णों में ये समस्या जरूर होती है आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रश्ण है संत सिंगाजी निमनलिकित में से किसके समकालीन थे आप सब जानते हैं कि निमाड के कबीर किसे कहा जाता है संत स संथ सिंगाजी ने भी उसी प्रकार से प्रणाये दी मानवजाती में नेतिक मुल्यों की स्थापना करने समाज में विकृतियां व्यापत थी उन विकृतियों से मानों को बचाने के लिए और इश्वर की भक्ति का राह दिखाने का बहुत अच्छा सा प्रयास किया आपको याद रखना है संत सिंगा जी कबीर के समकालीन थे महतोपून पॉइंट है आगी बढ़ते हैं नेक्स कोशन आपकी स्क्रीन पे हैं निम्न लिखित में से मध्य प्रदेश की किस जन जाती में सीडोली प्रथा का प्रचलन है आप सब को हमने सीडोली प्र प्रथा क्या है सीडोली प्रथा में क्या किया जाता है भृया सीडोली प्रथा जो है इसमें next question पे आते हैं निम्न लिखीत में से एकलव्य module इस आवासी विध्यालई में कक्षाय शामिल हैं आपको हमने जब योजनाय पढ़ाई थी तो आपको पढ़ाया गए था कि एकलव्य module school की स्थापना की गई एकलव्य module school होते क्या है जो आदिवासी बच्चे हैं उनके लिए खुले गए कौन से स्कूल आवासी विध्यालई इनमें आवास की सुविधाय भी होती हैं और साथ में उच्च सिक्षा या उच्च इस्तरिय गुणवत्ता पूर्ण सिक्षा जो है गुणवत्ता पूर्ण सिक्षा प्रदान करने का प्रयास किया जाता है यह पॉइंट याद रखना है तो जो एकलवे मॉडल स्कूल है यह जवाहर लाल नहोदय विध्यालई के समान ही है जिस प्रकार जवाहर लाल नहोदय विध्यालई जो है वो सभी बच्चों के लिए होते हैं अगर उनी के स्वरूप को केवल आदिवासी बच्चों के लिए उपन कर दिया जाए तो वह एकलवे आवासी विध्याले कहलाएंगे यह हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आपको यह चीज़ें आसानी से याद हो जाए और यह कक्षा छटी से लेकर बारवी तक के लिए खुले जाते हैं यह महत्योपू अम्मावस्या को आप सब जानते हैं कि कौन सा पर्व मना जाता है हर एक जन जाती यही पर्व मनाती है हमने आपको दो जो है विशेश त्योहार बताया थे बीद्री और नवाखानी बस उसी के सिमिलर जिरोती नाम का त्योहार है जब बच्चे घर-घर जाकर के जो है वह बच्चे इसमें सादू का वेश धारन करते हैं हर्याली अम्मावस्या के दिन और सबके घर से कुछ अनाज इखटा करके त्योहार के रूप में मनाया जाता है जिसे जिरोती कहा जाता है अब याद रखेंगे हर्याली अम्मावस्या को जिरोती का त्योहार मनाया जाता है जिरोती प्योहार के नाम से जाना जाता है आगे बढ़ते हैं नेक्स क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे हैं निम्न लिकित में से बुड़ा देव मध्यपदेश की किस जनजाती के प्रमूग देवता हैं देखें बुड़ा देव जो है वो एक ऐसे देवता है जिने द्वारा अपने देवता के रूप में पूजा जाता है बुड़ा देव की क्यों ऊंचती के देवता धेवक्ber देवता territorial के तो यहहां선 जीए तब आपका प्रमुख बैग देवता क्योंकि गोंड जन्जाती भी इन देवताओं को अपने देवता के रूप में स्विकार करती है लेकिन क्योंकि गोंड और भेगा की विशेष्टा एक समान है कंफ्यूज नहीं होना इससे आपको बुड़ा देव जो है वो बेगा जन्जाती के प्रमूग देवता है आगे बढ़ते हैं नेक्स कोशन है निमने लिखित में से किसी स्थान पर खाज्या नायक का जन्म हुआ सिंपल सा प्रश्ण है खाज्या नायक आप जानते हैं कि जन् जन्जाती व्यक्तित्वर हैं जन्होंने जन्जातियों को स्वतंत्रता अंदोलण में शामिल किया और जन्जातियों की नेतरत्व प्रदान करके उनकी महत्वपुन भूमी निभ्हाई इनका जन्म हमसे पूछा गया है देखो ऐसे समय क्रेश्ण हमसे तीन प्रकार के पूछे जा सकते हैं एक इनका जन्म कहा हुआ एक इन्होंने कहां पर नेतरत्व प्रदान किया और एक यहां इनको कहां फासी दी गई तो ऐसे तीनों ही प्रेश्ण आपको कम्प्लीट कर लेने है आप सबको पता हो कि सांगली ग्राम में इनका जन्म हुआ था निम्नलिकित में से खाज्या नायक का जन्म सांगली ग्राम में हुआ याद रखियेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशन हैं मिल्कित में अब भारत का पहला जनजाती विश्विद्यालाई कहां पर है देखे जनजाती विश्विद्यालाई क्या है 2008 में 2007 के अधिनियम के माध्यम से ये भी याद रखिएगा अधिनियम के माध्यम से 2008 में हमारे मद्यपरदेश के अमर कंठक जो के अनुपूर तहसिल में अमर कंठक जो की अवनुपूर तहसल में है सुर्य अनुपूर जिले में है तो अमर कंठक में कैसा विशेश विश्व विध्यालई की स्थापना की गई एक विशेश विश्व विध्यालई स्थापेत किया गया इस विशेश विश्वी विध्यालई का नाम ही हमारे द्वारा रखा गया है आदिवासी विध्यालई या जनजाती विश्वी विध्यालई और ये जनजाती विश्वी विध्यालई कहां पढ़ता है ये पढ़ता है अमर कंठक में आंसर होगा A option आपको याद रखना है आग यह हो सकता है कि ऐसे प्रश्न अलग-अलग जन जाती हूं कि नुरत्या आपको अत्य दिख कन्फ्यूस करते हों तो इनका कन्फ्यूसन करने के लिए मैं आपको एक साधन बता देता हूं मैंने इसे कैसे याद किया हुआ है दिखिए हम जब कुछ खाते हैं जो चटोरे लोग कि याद रखना है इसका आंसर जो है वह सी होगा कुरकु जन जाती आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रशन आपकी स्कीन पर है निमने लिकित में से मध्यपरदेश मुख्यमंत्री दुधारू पशू प्रदाय योजना कब शुरू की गई हमारे मध्यपरदेश में तीन जो पि कौन-कौन सी हैं बेगा भारिया और सहर्या इन तीन जंजातियों को फोकस करते हुए इन तीन जंजातियों के लिए एक पशु या पशु का जोड़ा देने के लिए एक योजना शुरू में बनाई गई और इस योजना का शुरू आती लक्ष केवल गाई प्रदान करना था बाद में इसका नाम बदल करके हमने क्या कर दिया था गाई की स्थान पर दुधारू पशु तो दुधारू पशु पहले गाई के नाम से जाने जाते थी मुख्यमंत्री गाई प्रदाय योजना कहलाती थी बाद में नाम चेंज किया गया मुख्यमंत्री दुधारू पश 2017 को शुरू हुई मुख्यमंत्री दुधारू पश्यू योजना आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रशन आपकी स्कीन पर हैं लमसेना विवा किस जनजाती की प्रिधा है देखिए आप सब लोगों को में ये जनजातियों की विवाह वाले चैप्टर को अच्छे से पढ़ा चुक का विवाह है जिसमें लमसेना शब्द का अर्थ आप शब्द जानते हैं अगर शब्द पकड़ लेंगे तो लमसेना शब्द का अर्थ होता है घर जमाई तो अगर किसी लड़के को घर जमाई तो जब कोई लड़का शादी के बिना अपने सुसराल में रहता है और वो सब्सक्राइब या घूरन है याद रखना है और यहाद रखेंगे यहाद रखुए यह पाया जाता है यहीवीवा आपको देखनी को मिले यह वहां वहां अन्य परते हैं मुञ्ड़ kole gradient कि सुछी सवाइब तर्षेश आब करते हैं चलिके है देखे हमने जंजातियों के अनेक नाट्य पड़े उसमें मध्यपरदेश के अलग-अलग अंचलों के अलग-अलग जो नाट्य हैं वो भी हमने पड़े आप सब को पता है कि मध्यपरदेश के अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग प्रकार के अंचल हैं लेकिन पूरे म माझ है मद्यप्रदेश का याद के से रहेगा आप एक बार मद्यप्रदेश लिखिए और उसके जस्ट नीचे माच लिख दीजिए तो मद्यप्रदेश में भी मह है और माच में भी महें से कनेक्ट हो जाएगा और याद रहेगा आसानी से याद हो जाएगा आगे बढ़ते हैं निम्लकित में से भीमान आयक का जन्म किसी स्थान पर हुआ ऐसी प्रश्णों में मैं आपको पहले ही बता चुका हूं तीन प्रकार के महतोपून जो है पॉइंट आप से पू माधी या इनकी इनको फासी कहां दी गई ऐसा एक प्रश्णों बन सकता है भीमान आयक आपको महतोपून जो है जनजाती व्यक्तित्व हैं खंडवा का इन्हें रॉबिन हुट कहा जाता था याद रखियेगा तो भीमान आयक जो हैं उनका जन्म कहां हुआ ये प्रश्ण आपसे पूछा गया है आपको याद होना चाहिए भीमान आयक जो है वह बढ़वानी के रहने वाले थी या बढ़वानी में इनका जन्म हुआ बढ़वानी में जन्म लेने के बाद इन्होंने जो इंदौर खंडवा रोड है सेंद्वा बॉर्डर वाला रो छेतरे वहां जन्जातियों को नित्रत प्रदान किया आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रशन पर आते हैं निमनलिकित में से कोरको जन्जाती सीडू या दारू बनाती है देखिए जन्जातियों में जो मादक दरव्य व्यसन है उसकी एक सामान्य समस्या पाई जाती है सभी सभी जन्जातिय में मादक दरव्य व्यसन की समस्या है यह जो सीडू या दारू इन जंजातियों में बनाई जाती है वो किसी विशेश चीजों से बनाई जाती है को याद रखना है कि सामान्य तह जो दारू बनाई जाती है कोरकु जंजाती द्वारा वो किस पदार्थ की बनती है वो महुव जंगली उत्पात के रूप में जंगलूं वह साम tota कुछ जन घाती है कि ना क술 राउब बनाती जी कहा जाता है वा शीड़ू कची दारू के रूप में महुवे से ही बनाई जाती है याद रखिएगा ने क्षाञ् jugar में निम्नल कितने दोड बलाया सब से हैं देखें डोडबली पर्व क्या है डोडबली पर्व आप सबको याद होगा कोरकु जनजाती का एक विशेश पर्व है और इस डोडबली पर्व में वो जो मनोती होती है उसको पूरा ये मनोती के पूरा होने पर अपने देवताओं को बली चड़ाई जाती है तो याद रखन है कोरकु जन्जाति का प्रमुग त्योहार है डोडबली यह बहुत महतोपूर्पॉंट है याद रहे आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रश्ण आपकी स्क्रीन पे है निर्मनलिखित में से दाद्रिया नृत्य किस का है देखिए हमें जन्जातियों के सभी नृत्य त्योहार पर इस दाद्रिया नृत्य की विशेष्टा है यह है कि इसमें समुम नृत्य किया जाता है आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रश्ण है आपके स्क्रीन पे सहर्या जन्जाति मध्यपरदेश के किन जिलों में निवास करती हैं देखिए ऐसे प्रश्ण जब है वह याद है शिवपुरी शिवपूर ग्वालियर गुना इन अंचलों में यह जन्जाति पाही जाती है आंसर में क्योंकि गुणा भी है शिवपुरी भी शिवपूर भी है इसका अंसर उप्रोग तो सभी हो जाएगा लेकिन फिर में एक बार रेपीट कर दूं यह मद्यप्रदेश की कौन सी अनुसुचे जन्जाति पाई जाती है देखिया हमारे मद्यप्रदेश में जो जन्जातियां पाई जाती है उनकी संख्या आपको पता है 43 जन्जातियां पाई जाती है अब हम हर एक जन्जाति का नाम तो याद करने से रहे हमें हर एक जन्जात लुशाई जो पुर्वोत्तर भारत में पाई जाने वाली है अंगामी दक्षिंब भारत की जन जाती तो ऐसी इस्तितिए में माडिया जन जाती बचती और यह एक जन जाती की उपजाती के रूप में आप सब लोगों ने पड़ा हुआ है इसकोशन का अंसर माडिया जन जात हैं उनका जो स्वास्थ है उस स्वास्थ की रंख्षा के लिए उसके छेत्र में मतलब जंजाती के संबंदित के छेत्र में अनुसंधान मतलब रिसर्च और डिवलप्मेंट को बढ़ावा देने के लिए अनुसंधान केंद्र की गई थी लेकिन बाद में इसे इसका विलाई कर दिया गया इसकी शुरुआद हमसे पूछी है इसकी शुरुआत की गई थी याद रखिएगा जो जन्जातियों के लिए अनुसंधान केंद्र है जन्जाति के लिए छेत्रिय स्वास्त अनुसंधान चेंद्र click ऑं यह वो कर चाहिआ हैं जैसे उराव जनजाती या आप देखेंगे कि पापाल और सीहोर में के अंड हडी करंड है तो ऐसे कुछ जन जाती हैं जो च्छोटी जन जाती है वह की से विशेश जिले में पाई जाती है आप से प्रशण वN पुछा जा रहा है इक हलबा जन इस जिने में पाई जाती है तो देखिए इस शब्द में आग पीछे लगा हल्बा और बा से पीछे इसको रिवर्स पढ़ना शुरू कीजिए बल तो यहां बाला घांट की फीलिंग आई यह आपको या बाला घांट जैसा शब्द बन जाएगा अंसर इसका बाला घंट होग देखें आप सब लोगों को हर जंजाती के नरत्य आद रखने हैं हमारे यहां च Holiday says कोर जन जाती का विशेश नरत्य है लहेंगे नरत्य सहरय को हिज़ा घंजाती का सहरय किया जाता है गौर जन जाती गूर नरत्य वहें और गोर दोनों में себя तो मुल रूप से जो मचली नुरत्य है उसका जो क्रियान वयन या उसका संचालन जो है वो बंजारा जंजाती करती है तो बंजारा जंजाती का नुरत्य कौन सा हुआ मचली नुरत्य इसका अंसर भी होगा मचली नुरत्य जो है वो बंजारा जंजाती द्वरा किया जाता है आगे बढ़ते हैं, next question पर आते हैं, निमने लिखित में से कोरकू अपनी जन में इस्थली को मानते हैं, देखे कोरकू को कहते हुए सुना होगा कि आलो नी राडियो को सावलीगड नी कोरकू, मतलब हम तो सावलीगड के कोरकू हैं, तो यह सावलीगड शब्द फोकस करना है बेतुल जी लेगी जो पहाडी शेतर हैं, सावलीगड शेतर कहलाते हैं, और कोरकू अपने आपको सावलीगड के मूल निवासी मानते हैं, सावलीगड से इस शेतर का उदभव हुआ याद रखना है, आगे बढ़ते हैं, next question आते हैं, निमने लिकित में से संकर साहा, 1857 की क करांती में किस छेतर से संबंदित रहें या किस छेतर में इनोंने नेतरत्व किया है, देखे शंकर शाह और रगुनात शाह दोनों का ही नाम आपने सुना होगा, शंकर शाह और रगुनात शाह ने जो जबलपूर छेतर के पास वाला गड़ मंडला छेतर है, वहां पर के गोले से बांध कर या तोप के मुह पर बांध कर इनको उड़ा दिया गया था याद रखिएगा इनका पूरा का पूरा संबंद जबलपुर छेतर से हैं याद रहें यह confusion ना हो आगे बढ़ते हैं निमने लिकित में से मद्यपदेश के होशंगाबाद जीले के अंतरगत पंचपड़ी छेतर में रहने वाली कोरकुजंजाती को एक विशेश नाम से जाना जाता है वो लोग क्या कहलाते हैं देखिए आपको यहाद रखना है पंचमडी जो है उसमें कोरकुजंजाती पाई जाती क्योंकि पंचमडी होशंगाबाद जीले में मेरी बातों का उद्देश मेरे कारियों का यह यहाद रखना है यौत आगे बढ़ते हैं नेग्स बहलते हैं निमनेलिकित मैंसे पंच धारा योजना के अंतरक्ट कौन कौन सी योजनाएं शामिल है आप सब जानते हैं कि पंच धारा 7-2Is ब्रहां फांच धाराय निकल रही है। उसमें से तीन 13 है कंने ज्कामिल हो इसके अंदर जै उजनाएं शामिल होगी आपको याद रखना है ऐसे प्रशनों में ये सभी ज़्यादा अंसर होता है या ये सभी के सभी आप्शनों उसमें शामिल ले लिए जाते हैं आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रशन पर निम्नलिकित में से मुंडारी की जनजाती की भाशा है देखिए हमारे मतिप्रदेश में अलग-अलग जनजाती हैं अलग-अलग भाशा बोलती है भील-भीली भाशा बोलते हैं कौरकु कौरकु भाशा बोलते हैं, सहरिया, मुंदारी भाशा बोलते हैं और पार्धी आपको सामान्य तह हिंधी भाशा या मिक्स जो है, वो छतिस गड़ी भाशा बोलते हैं, नजर आएंगे आपको याद रखना है इस question का answer सहरिया होगा सहरिया जो है वो मुंडारी भाषा का प्रयोग करते हैं या मुंडारी भाषा शहरिया जनजाती द्वारा बोली जाती है आगे बढ़ते हैं next question है निमने लिकित में से कौर्चु कौर्कु जनजाती में गोधने वाली महिलाओं को या गोधना करने वाली जो महिलाएं हैं जिनने सामाने तरह बेगा और गोंड में बदनीन कहा जाता है उनको कौर्कु जनजाती के लोग क्या कहते हैं यहां एक special नाम है आपको याद रखना है और यह नाम मंडो है उन महिलाओं को मंडो कहा जाता है मांडने वाली महिलाओं को मंडो नाम से जाना जा रहा है ऐसे आप जोड सकते हैं जोडने से वो ज़्यादा लंबे समय तक याद रहेगा कनेक्ट रहेगा आगे याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रश्न है निम्नलिकित में से बेगा जंजाते में कौन सी देवी को वन देवी कहा जाता है वन देवी कौन है देखे वन की देवी जहां पर जंजाती देखे आप सब जाते हैं कि जंजाती का ज़ादातर जो देनिक कारिय है वो जंगलों में बीचता है जंगलों पर उनकी निरभरता आत्ते दिख होती है इसलिए वन देवी की पूजा की जाती है आपको याद रखना जो बंजारिन माई है वो जंजा बेगा जंजाती में बंजारिन माई जो है वो वन देवी के रूप में पूजी जाती है यह प्रश्ण आपको अच्छ से याद रहे बंजारिन माई वन देवी के रूप में पूजी जाती है अगले प्रश्ण पर चलते हैं निम्नलिकित में स जो है वो अपने अपने अंचलों में प्रसिद्ध हैं तो हमें दोनों चीज़ें याद रखतनी है एक लोग cat अर्था जो छेत्री हैं उनको भी याद रखना है और जो जैन जाती है कि परामपरा की आगे बढ़ते हैं नेक्स्टूशन है निवनफे लिखित में से 1857 के विद्रोह में सक्री रूप से भाग लेने वाली जंजाती कौन सी थी आप सब जानते हैं कि मतिपजेश के में 1857 का जो विद्रोह हुआ वो जबलपूर छेतर में भी केंद्र बिंदू रहा और भील जंजाती का जो छेतर जहबु आली राजपूर उसमें केंद्र बिंदू रहा यहां इन दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है कि कि जंजाती ने इसमें महतुपूर भूमेगा निभाई देखिए जो जबलपूर छेतर हैं वहां वो आम जंता के नेतरतों में लड़ा गया था लेकिन भील जंजाती के जहबु आली राजपूर छेतर में जो जंजातीयों के लिए घराइबल है इसरच इंस्टिट्यूट यह उसी को निर्थ नाम से जाना जाता है तो यह जो निर्थ नाम हिए बहुत और यह बहुत इस बीजा चुके है आंसर याद हो आप सब लोगों को निर्थ का फुल फुल फॉर्म होता है नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर रिसर्च इन ट्राइबल हेल्थ मतलब जन जाती है स्वास्थ के लिए रिसर्च करने वाला संस था या रिसर्च को समर्पित संस था आगे बढ़ते हैं नेक्स प्रताइबल व्यक्ति हैं जिसे देवताओं के भाव आते हैं तो इनकी जो नाम गोहिया पंचायद कहलाता है याद रहें को को पहले यह याद हो कि जो भील जन जाती है वो बास सिल्प से संबंदित है अब बास सिल्प या बास की अनेक कलाओं का प्रदर्शन करती है और इसका केंद्र बिंदु जहबुआ है हमारे मद्यों प्रदेश में जहबुआ में बास शिल्प के अनेक प्रकार की चीज़ों ब आते हैं वरतमान में मद्यप्रदेश में इस्थित निम्नलिकित में से कितने एकलव आदर्शा आवासी विध्यालई संचालित किये जा रहा हैं देखिए मद्यप्रदेश में जो आदिवासी विध्यालई हैं उनके बारे में आपको याद रखने हैं कि अभी जो CM Rise School खुले जा रहे हैं उनमें भी CM Rise School उनमें भी उन विध्यालई का विले हो रहा है कुछ स्कूलों को CM Rise School के रूप में परिवर्तित किया जा चुका है इस कारणिकी संख्या में परिवर्तन आया है और यही प्रेश्ण हम से पूछा जा रहा है कि आवासी एकलव आवासी हैं आपको याद रखना है देखें ऐसे ही टेस्सीरीज के माध्यम से आपकी स्क्रीन पर इसका अंसर की भी दिया हुआ है आप चाहें तो स्क्रीन शॉट लेकर के अपने कुश्चन का अंसर मिलान करें वैसे मैंने आपको हर एक प्रश्ण की डीटेल भी देखी दी है आप आप सब लोगों को विशेश रूप से ये सुधार अपने आप में करना है आप सब लोग हर एक टेस्सीरीज में कौपी और एक पहन अपने साथ लेकर बैठेंगे और अपना मुल्यांकन स्वयम करेंगे जो प्रश्ण आपको नहीं आते हैं जो प्रश्ण आपसे नहीं बन आप भूल जाते हैं जिन पर आपका कंफ्यूजन है उसे ही दूर करना है हम अपना मुल्यांकन करके अपने आप में सुधार करने की कोशिश हमेशा करें आप सभी का विशेश धन्यवाद इस लेक्शर संख्ला को संख्ला से जुड़ने के लिए इस वीडियो को जादा से लोगों तक शेयर करें ताकि बाकी सभी बच्चें भी इसी तरह अपने आपका मुल्यांकन करके अपने आप में सुधार कर सकें सभी को विशेश धन्यवाद